Good morning dear student. Nice to meet you again in your computer class. Today is 27th April 2021 and day is Tuesday. Okay, कल की प्रीवियस क्लास में हमने पढ़ा था कि कंप्यूटर के कितने पार्ट्स होते हैं मतलब कंप्यूटर के बेसिक पार्ट्स क्या हैं। कंप्यूटर के बेसिक पार्ट्स होते हैं monitor, CPU, keyboard and mouse. Okay, और हमने कल की क्लास में पढ़ा था कि सीपीयू क्या होता है। सीपीयू कंप्यूटर का ब्रेन होता है, उसका पूरा नाम सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट होता है और वो कंप्यूटर के सारे पार्ट्स को कंट्रोल करता है, है ना। जिस तरह से हमारे शरीर को नियंत्रित कौन करता है, हमारा ब्रेन करता है ना, उसी तरह से कंप्यूटर में भी सीपीयू उसके सारे पार्ट्स को कंट्रोल करता है। ओके, चलिए आज हम पढ़ते हैं मॉनिटर के बारे में कि मॉनिटर क्या होता है। A monitor look like a TV screen. Monitor जो है वो टीवी की स्क्रीन की तरह दिखाई देता है। इट डिस्प्लेज टेक्स्ट, इस पर हमें टेक्स्ट दिखाई देते हैं, पिक्चर्स, पिक्चर्स दिखाई देती हैं एंड वीडियोस, और हम इस पर वीडियोस भी देख सकते हैं। It is a also called visual display unit. इन्हें हम विजुअल डिस्प्ले यूनिट भी कहते हैं या वीडियो भी कहते हैं। ओके, मॉनिटर का मतलब ये नाम भी है कि इसे वीडियो भी कहते हैं और वीडियो का फुल फॉर्म होता है विजुअल डिस्प्ले यूनिट, मतलब जिन्हें आँखों से देखा जा सके ऐसी यूनिट। ओके, सो आप मॉनिटर के बारे में समझें कि ये टीवी स्क्रीन की तरह होता है और इस पर हमें टेक्स्ट, पिक्चर्स और वीडियोस दिखाई देते हैं। ओके, नेक्स्ट हमारा है keyboard. A keyboard is used to type letters. Keyboard का उपयोग लेटर्स को टाइप करने के लिए किया जाता है। Words, numbers and symbols. Word शब्दों को लिखने के लिए, नंबर्स लिखने के लिए या किसी तरह के सिंबल्स लिखने के लिए कीबोर्ड का उपयोग किया जाता है। It has different types on it. Keyboard पर बहुत सारी अलग-अलग प्रकार की कीज़ होती हैं। These keys are used to used for typing, और इन की का यूज़ जो है वो टाइपिंग के लिए किया जाता है। ओके, मतलब कीबोर्ड के अंदर अल्फ़ाबेटिकल भी होते हैं और नंबर्स भी होते हैं। नंबर्स वाली कीज़ भी होती है और अल्फ़ाबेटिकल कीज़ भी होती हैं और सिंबल्स वाली कीज़ भी होती हैं, जिसके द्वारा हम सिंबल्स, नंबर, वर्ड्स, लेटर्स कुछ भी टाइप कर सकते हैं। ओके, यह एक टाइपराइटर की तरह ही काम करता है। अब यहाँ देखिए सिंपल फैक्ट दे रखा है। A standard keyboard has 104 keys. These include the following keys. एक स्टैंडर्ड कीबोर्ड में 104 की होती हैं। ओके, 104 कीज़ होती हैं और उनमें ये सारी तरह की कीज़ इंक्लूड होती हैं। कौन-कौन सी होती है? Alphabet keys, number keys, punctuation keys, जिनसे हम पंक्चुएशन दे सकते हैं, मतलब फुल स्टॉप लगा सकते हैं, एक्सक्लेमेटरी लगा सकते हैं या अदर साइन भी हम कर सकते हैं। ओके, स्पेशल कीज़ जो होती हैं, जो स्पेशल वर्क करती हैं, विशेष प्रकार की की जो होती है। ओके, चलिए अब बात करते हैं हम माउस के बारे में। माउस क्या होता है? A mouse is a device that is used for pointing at, moving और selecting any item on the monitor. Mouse क्या होता है? माउस एक ऐसा डिवाइस है जिसके द्वारा हम किसी भी चीज़ को मॉनिटर के ऊपर पॉइंट आउट कर सकते हैं, एक स्थान से दूसरे, दूसरे स्थान पर मूव कर सकते हैं और उसे सिलेक्ट भी कर सकते हैं। ओके, ये सारा जो वर्क होता है वो किसके द्वारा होता है? माउस के द्वारा होता है। It has two buttons and a scroll wheel. इसके ऊपर जो है वो दो बटन होते हैं और एक स्क्रॉल व्हील होता है। चलिए ये सब कहाँ है मैं आपको बता देती हूँ, है ना। ये आपकी स्क्रीन पे आपको दिखाया गया है एक राइट बटन, दूसरा राइट बटन और स्क्रॉल व्हील जो है वो ये रहा, है ना, बीच में है। ओके, मतलब कितना हो गया, दो बटन हो गए और एक स्क्रॉल व्हील हो गया। We can also use it to draw picture and play games. और इससे, इसे हम जब यूज़ करते हैं तो इसका यूज़ हम पिक्चर बनाने के लिए, है ना, और गेम्स खेलने के लिए भी कर सकते हैं। For a mouse to work smoothly it should be kept on a mouse pad. और माउस को हमेशा माउस पैड पर रखना चाहिए। ये आपको माउस पैड दिख रहा है, है ना, कि माउस माउस पैड के ऊपर रखा गया है, है ना, ठीक है। मतलब माउस का वर्क क्या होता है, मॉनिटर के ऊपर हमें हमारी चीज़ें, हमारी कैलकुलेशन हुई या हमारे, हमने कुछ टाइप किया है उसे इंडिकेट करने के लिए, पॉइंट आउट करने के लिए, या उसे हमें एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाना है तो भी हम माउस के द्वारा ले जा सकते हैं। इसके द्वारा हम हमारी चीज़ों को सिलेक्ट भी कर सकते हैं कि हमें ये लाइन नहीं लिखनी है तो हमें इसे कट कर देना है, है ना। और हम इससे गेम भी खेल सकते हैं, हम इससे पिक्चर भी बना सकते हैं। माउस के कितने बटन होते हैं? माउस के दो बटन्स होते हैं, एक स्क्रॉल व्हील होता है, ओके, जिसके द्वारा हम इसे नियंत्रित करते हैं। ओके चिल्ड्रन, तो आज की क्लास में आपको समझ में आया कि मॉनिटर क्या होता है, कीबोर्ड क्या होता है और माउस क्या होता है, है ना।
चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। इसी के साथ अपनी क्लास को समाप्त करते हैं। Okay children, have a nice day.